Hello Friends, स्वागत है आपका हमारी चैनल Maitreesgoodfood में। आज की मज़ेदार और नई रेसिपी में हमने बनाए हैं बहुत ही टेस्टी और सबको पसंद आए ऐसी कुरकुरी भिंडी। ये कुरकुरी भिंडी बच्चों को बहुत ही पसंद आती है। आप इसे सब्ज़ी रोटी के साथ भी खा सकते हैं या फिर ऐसे भी खा सकते हैं। सच में खाने में बहुत ही टेस्टी और कुरकुरी लगती है। इसके सामने दूसरे पकौड़े भी फेल है। आप भी अपने घर पर इसे इस तरह ज़रूर से ट्राई करेगा। तो चलिए देरी ना करते हुए इस मज़ेदार और नई रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने आठ से दस भिंडी ले ली है। तलने के लिए तेल लिया है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, डेढ़ चम्मच बेसन, एक चम्मच चावल का आटा और स्वाद के अनुसार नमक लिया है। सबसे पहले हम भिंडी को कट कर लेंगे। इसका एक्स्ट्रा ऊपर का और नीचे का हिस्सा है उसे हम निकाल लेंगे। फिर इसे इस तरह बीच में से कट कर कर दो हिस्से कर लेंगे। दो हिस्सों में कट करने के बाद अब हमें क्या करना है कि भिंडी के जो बीज है उसे निकालना है, क्योंकि बीज के साथ अगर हम इस तरह कुरकुरी भिंडी बनाएंगे तो वो कुरकुरी नहीं बनेगी और बहुत ही चिपचिपी बनेगी, क्योंकि भिंडी के बीज में ही बहुत सारा चिकनापन होता है, इसलिए इसके बीज का जो बीज है उसे हम निकालेंगे। यहाँ पर सारे बीज को मैंने हटा लिया है। अब हम भिंडी को कट कर लेंगे। इसे इस तरह बीच में से दो हिस्सों में एकदम पतली स्लाइस में हम कट करेंगे। फिर इसे इस तरह कट कर कर चार हिस्सों में कट कर लेंगे। आप चाहे तो इसे लंबी स्लाइस में भी इस तरह रख सकते हैं। आप चाहे तो ज़्यादा पतली भी इस तरह कर सकते हैं। इसका मैंने तीन हिस्सा किया है, आप देख सकते हैं। और फिर इसे मैं बीच में से इस तरह कट कर कर इसी तरह सारी भिंडी को कट कर लूँगी। आप चाहे तो लंबी स्लाइस में इस तरह भी रख सकते हैं और इस तरह बीच में से कट कर कर आप छोटे टुकड़ों में भी इसे कट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने सारी भिंडी को अच्छे से एकदम छोटे टुकड़ों में कट कर दिया है। अब हम इसमें मसाले कर लेंगे। सबसे पहले हम इसके अंदर आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। उसके बाद इसके अंदर एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर, अब इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। अब इसमें आधा चम्मच आमचूर पाउडर और डेढ़ चम्मच जितना बेसन डाल देंगे और लास्ट में इसके अंदर हम एक चम्मच चावल का आटा डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें नमक नहीं डालेंगे क्योंकि नमक अपना पानी छोड़ता है, इस वजह से भिंडी हमारी चिपचिपी बनेगी। अच्छे से सभी मसाले मिक्स हो जाए उसके बाद अब हम इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। मसाले मिक्स हो जाए उसके बाद ही नमक ऐड करना है, वो बात याद रखिएगा। नमक डालने के बाद अच्छे से यहाँ पर सारी चीज़ें मिक्स हो गए हैं। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तेल को पहले से गर्म करने रख दिया था, तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर हम इस तरह मसाले वाली भिंडी को डाल देंगे और अच्छे से इसे जब तक एक कुरकुरी ना हो जाए तब तक फ्राई करेंगे। इसे फ्राई होने में करीबन एक से डेढ़ मिनट लगता है।
हाई फ्लेम पर अगर आपकी भिंडी जल जाती है तो आप गैस की फ्लेम को मीडियम या लो कर सकते हैं और जब तक कि भिंडी हमारी कुरकुरी ना हो जाए तब तक इसे हम फ्राई करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं भिंडी का कलर चेंज हो गया है और दिखने में भी बहुत ही क्रिस्पी और एकदम कुरकुरी लग रही है। तो तैयार है हमारी टेस्टी और एकदम कुरकुरी भिंडी। आप अपने घर पर अपने बच्चों के लिए और अपनी फैमिली के लिए इस तरह कुरकुरी भिंडी ज़रूर से ट्राई करिएगा। और हाँ, इसे बनाने के बाद हमें कमेंट में ज़रूर कहिएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि ऐसी और मज़ेदार और नई रेसिपी आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।